हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल veer build housing में एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ। आज मैं बात करने वाला हूं आपसे प्लास्टर में जो क्रैक्स आते हैं इसके सबसे बड़े कारण क्या हो सकते हैं। इसमें जो मेन आपका क्रैक्स आता है वो आता है कॉलम और कॉलम के बीच में जो आप दीवार कनेक्ट करते हैं या वाल बनाते हैं वो आपकी चार इंच हो या आठ इंच हो, तो वहाँ पर क्रैक्स आते हैं। तो इससे आप कैसे बच सकते हैं, प्लास्टर किस तरीके से आपको करना चाहिए। सबसे पहले आप समझ लीजिए प्लास्टर प्लास्टर आप अपनी सतह को या फिर आ, कहना चाहिए आप अपना जो घर बना रहे हो तो घर में आप डायरेक्ट ब्रिक वर्क करके भी रह सकते हो, लेकिन हमें एक फिनिशिंग चाहिए, एक अच्छी सरफेस चाहिए। इसके लिए हम प्लास्टर करते हैं जिससे हमारे घर में फिनिशिंग और सुंदरता बढ़ती है। ये चीज़ आपकी मेन है। प्लास्टर जो है आपका इंटरनल होगा, एक्सटर्नल होगा, यानी कि अंदर की दीवार पर, बाहर की दीवार पर और सीलिंग में यानी कि छत पर। छत पर अगर मान लीजिए आप पीओपी वगैरह करवा रहे हैं तो वहाँ पर फिर ज़रूरत नहीं होगी, आप जिप्सम बोर्ड से करवा रहे हैं, फॉल सीलिंग करवा रहे हैं, तब ज़रूरत नहीं होती। अदरवाइज़ अगर आप कुछ नहीं करवाने वाले हैं तो इस कंडीशन में आप करवा सकते हैं सीलिंग में भी। अब इसके जो रेशो की बात करें हम तो एक चार एक पाँच हम जनरली यूज़ करते हैं, कुछ लोग एक छः भी यूज़ करते हैं। सीलिंग में अगर आप कर रहे हो तो एक तीन भी यूज़ करते हैं, सीलिंग यानी छत में। अब ये हो जाती है हमारी प्लास्टर की बात, इसके रेशो की बात हो गई। यहाँ पर अब हम बात करेंगे प्लास्टर करने के जो तरीके होते हैं कुछ। प्लास्टर आप जब भी करते हैं तो आप इसे जैसे मटेरियल बनाया आपने, मैंने जैसे कि अभी कहा एक तीन एक चार एक पाँच। अब इसमें एक भाग हमारा रहेगा सीमेंट और तीन चार या पाँच ये जो है हमारा ये रहेगा सैंड। अब सैंड जो है आपकी अच्छी होना चाहिए, इसमें मिट्टी वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर मिट्टी वगैरह होती है आपकी तो इससे भी क्रैक्स वगैरह जनरेट हो सकते हैं। प्लास्टर आप कर रहे हैं तो पहले तो आप जो भी अपनी दीवार है, सतह है, सतह को यानी ब्रिक्स को अच्छे से पानी से आप भिगो लें अच्छी तरह से, उसे मतलब उसमें जो ड्राइनेस होती है वो आप पानी अगर जैसे वहाँ पर सीज देंगे, तराई कर देंगे तो इससे होगा क्या कि जो आपका प्लास्टर है, प्लास्टर आप जैसे करोगे तो इसमें अगर आपका पानी है, स्लरी कह सकते हैं उसको, हालांकि स्लरी भी नहीं कहना चाहिए उसको, प्लास्टर का जो मटेरियल होता है सीमेंट, जिसका जो गीलापन होता है वो आपका दीवार सोख लेगी, जिससे भी क्रैक्स आ सकते हैं। गर्मी के मौसम में कर रहे हैं बहुत ज़्यादा हॉट वेदर पे तब भी आ सकते हैं आपके। ये सारी कंडीशंस है कुछ। आप प्लास्टर मान लीजिए मटेरियल बनाएं और उसके दो तीन घंटे बाद कर रहे हैं तब भी, यानी एक डेढ़ घंटे में आपको मटेरियल का भी यूज़ करना चाहिए। सामान्य सी बातें हो गई। अब जब कॉलम आपका, कॉलम के बाद आप दीवार रख रहे हैं और यहाँ पर कर रहे हैं और हर एक चीज़ आप परफेक्ट कर रहे हो, तब भी आपके क्रैक्स आ जाते हैं। और इस क्रैक्स के आने के सबसे बड़े कारण है आप वहाँ पर चिकन मेस या फिर जाली का यूज़ नहीं करते। चिकन मेस या जाली, जैसे कि मान लीजिए आपका एक कॉलम हो जाता है, कॉलम से आपकी ये दीवार डायरेक्ट लगी हुई है। अब इनके बीच में यानी कि कॉलम का आपको कुछ पोर्शन लेना है, हाफ पोर्शन तक भी ले सकते हैं आप प्लास्टर कर रहे हैं तो, और अपनी जो वाल है यानी कि आपने जो जुड़ाई की है उसका भी आपको कुछ परसेंट जितना आपने इधर लिए इतना आप ले सकते हैं। और फिर ये जाली यानी ये चिकन मेस भी कह सकते हैं आप, जाली भी कह सकते हैं इसको, आपके मार्केट में आप जो भी नाम से इसे पुकारें, जिस तरह से भी आप कहते हो, आप जाकर मार्केट में इसे ले सकते हैं। आप इस जाली को लगा दें ऊपर से लेकर नीचे तक, जहां पर आपके कॉलम और वाल के ज्वाइंट्स हैं, और इसके बाद फिर आप प्लास्टर कर दें। अगर आप इस तरीके से प्लास्टर करेंगे तो बिल्कुल आपके वहाँ पर जो क्रैक्स दिखाई देते हैं वो क्रैक्स दिखाई नहीं देंगे और क्रैक्स आने के चांसेस आपके बहुत कम हो जाएंगे। बाकी जो मैंने कुछ चीज़ें बताई इनका तो आपको ध्यान रखना ही रखना है, क्योंकि ये सामान्य सी चीज़ें हैं, ये हर एक जगह पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पर करते क्या हैं, जो प्लास्टर आपका कर रहे हैं उसके बाद जो नीचे प्लास्टर करने के बाद जो मटेरियल आता है आपका नीचे कुछ बचा हुआ गिर जाता है, उसको फिर से रीयूज़ कर लेते हैं, और वो भी लगभग दो तीन दिन, दो तीन घंटे बाद, चार घंटे बाद। तो ये कोशिश करें अगर आप उसको रीयूज़ कर रहे हैं तो जस्ट उसको बनाएं और रीयूज़ करें, अदरवाइज़ आप उसको कहीं ऐसी जगह यूज़ करें जहां पर उससे ज़्यादा इफेक्ट ना पड़ता हो। फ्रेंड्स, आई होप video से आपको कुछ तो जानकारी मिली ही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अगर आपके कोई सजेशंस हैं तो आप हमें बता सकते हैं। अगर और कुछ वीडियो चाहते हैं आप तो कमेंट्स हमें ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.